क्या आपको याद है heat और temperature में difference क्या है और heat transfer के types क्या है अगर आप एक book और metal container को fridge में रखे और कुछ देर बाद उसे उठाए तब आपको mental container book से कहीं ज्यादा ठंडा लगेगा दोनों का एक ही temperature में रखा गया है फिर भी container ज्यादा ठंडा होता है नहीं यह कोई trick नहीं है बलकि इसकी बीचे एक physical reason है metallic conductor है और paper insulator इसलिए metal हमारे हाथ के energy को book से भी ज्यादा absorb करता है और इसी वज़े से book और metal को एक ही temperature में रखकर भी metal हमारे हाथ के temperature ज्यादा तेजी से कम करता है और हमें metal ज्यादा ठंडा लगता है क्योंकि हमारे हाथ का जो temperature होता है हम उसे ही feel कर जकते हैं इसी तरह और भी mysterious चीज़े जैसे anomalous behavior of water, humidity, dew point, specific heat capacity और यसे बहुत चारे topics से related phenomenon जो हम experience करते हैं उसके बारे में हम जरूर बताएंगे और हमारे साथ जुडने के लिए हमारे चानल को subscribe करें और आने वाले exciting videos के लिए जुडे रहें झाल झाल